हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं vishvaa. तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Google docs में इमेज के चारों ओर टेक्स्ट कैसे रैप करते हैं। बहुत ही आसान से स्टेप्स में समझेंगे। Google docs पर इससे पहले भी कई सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं कवर कर चुका हूं। नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, वहां से जाकर के आप वो वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अब जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर Google docs का पेज ओपन है और यहाँ पर हमने कुछ टेक्स्ट लिए हुए हैं। पेज का साइज मैंने थोड़ा छोटा रखा है ताकि आपको क्लियरली समझ में आए कि इमेज कैसे यहाँ पर, मतलब इमेज के चारों ओर टेक्स्ट कैसे रैप हो रहा है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, एक इमेज यहाँ पर लेकर के आएंगे। तो हम चलते हैं इमेज ऐड करने के लिए ऊपर के रिबन में इंसर्ट टैब में। ये रहा इंसर्ट टैब, इस पर क्लिक करिए तो नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। हमको जाना है पहले वाले ऑप्शन पे, यानी कि इमेज पे। ठीक है, जब कर्सर आप यहाँ ले जाएंगे तो यहाँ पर अपलोड फ्रॉम computer का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दीजिए और अपने computer से एक इमेज हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। तो डेस्कटॉप पर चलते हैं और यहाँ पर देखिए ये है एक इमेज हमारी, इसको हमने यहाँ सेलेक्ट किया और यहाँ नीचे देखिए ओपन बटन है, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो आप देखेंगे कि इमेज जो है वो यहाँ पर पेज पर आ गई। लेकिन अभी आप देख सकते हैं कि इमेज के चारों ओर जो है मतलब जो टेक्स्ट है वो नहीं शो कर रहा है। ये देखिए, ये हिस्सा खाली है, यहाँ पर टेक्स्ट शो नहीं कर रहा है। अगर हम साइज थोड़ी इसकी कम भी कर दें तो भी आप देखिए ये जो है टेक्स्ट इधर नहीं आ रहा है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इमेज को सेलेक्ट करिए। ठीक है, ये हमने सेलेक्ट कर लिया। जब सेलेक्ट करेंगे तो नीचे देखिए कई सारे ऑप्शन आ रहे हैं। ठीक है, तो हमें दूसरा वाला यानी कि wrap text पे क्लिक करना है। तो हमने इसको देखिए क्लिक कर दिया। तो जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन आ रहा है मूव विथ टेक्स्ट। अगर ये ना आ रहा हो तो इस ड्रॉप डाउन पे क्लिक करके आप यहाँ से मूव विथ टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लीजिए। इसको सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे कि इमेज के चारों ओर जो है वो टेक्स्ट आने लग गया है। ठीक है, ये देखिए पहले यहाँ ब्लैंक था, अब आने लग गया है। इसकी साइज थोड़ी सी और कम करेंगे तो आपको ये और क्लियर हो जाएगा। ये देखिए, इसको हम थोड़ा सा ऊपर ले चलते हैं। ये देखिए, अब इसके चारों ओर जो है वो टेक्स्ट आने लगा है। ठीक है, तो इस तरीके से हम wrap text का इस्तेमाल करते हैं Google docs में।